एक सवाल जो हमेशा मुझसे आप सब पूछते हैं, ऑफलाइन में जो जिन बच्चों की क्लास लेती हूँ वो पूछते हैं, व्हाट्सएप पे बच्चे पूछते हैं, कमेंट सेक्शन में बच्चे पूछते हैं कि मैम अंग्रेजी बोलना कैसे सीखें। ये एक ऐसा सवाल है जिसका जवाब मैं कई बार दे चुकी हूँ, लेकिन फिर भी बच्चों को ना बड़ी बड़ी दिक्कत आती है। तो आज इस बारे में बात करेंगे। कुछ सवाल हैं आपके जिनके जवाब मैं दूंगी, जैसे अंग्रेजी सीखने की शुरुआत कहाँ से करें। शुरुआत करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है, आती है ना, आती है। कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए कि मैम शुरुआत करने में ही ना सबसे बड़ी दिक्कत आती है। दूसरी कि सिलसिलेवार तरीके से ना समझ नहीं आता कि कहाँ से पढ़ना शुरू करें, कहाँ तक पढ़ें, कहाँ तक पढ़ लेंगे तो अंग्रेजी बोलने लगेंगे, ये नहीं समझ आती। ये सारी इस तरीके के और भी जो सवाल हैं, है ना, फ्लुएंट कब तक बोलने लगेंगे, पहली बार मतलब समझ में कैसे आएगा कि अच्छा अब मेरे को समझ में आ गया है, अब मैं अंग्रेजी बोलना शुरू कर सकता हूं या कर सकती हूं, है ना। इस तरीके के सवाल अगर आपके भी दिल और दिमाग में चल रहे हैं तो आप बिल्कुल सही जगह पर हैं। मैं आपको आज इन सारे सवालों के जवाब दूंगी। मैं आज आपको बताऊंगी पांच ऐसे तरीके, है ना, पांच समझ लीजिए स्टेप्स हैं ये, जिसकी मदद से आप पहले दिन से अंग्रेजी बोलेंगे। सही सुन रहे हैं, बिल्कुल सही सुन रहे हैं, सही जगह पर हैं आप। पहले दिन से अंग्रेजी बोलने के लिए, एक सिलसिलेवार तरीके से अपनी लर्निंग को करने के लिए और पहले ही दिन से उस लर्निंग का रिजल्ट देखने के लिए तैयार हो जाइए और बने रहिए इस वीडियो के अंत तक। So hi guys, welcome to BE BANKER. स्वागत है आपका आज की क्लास में, आज की वीडियो में। मैं हूं Preeti Mam और आज मैं लेकर के आ गई हूं आपके लिए एक और नई जबरदस्त वाली क्लास कह लीजिए या आपको वो राह बताने वाली आज वीडियो कह लीजिए, जो आपको वो राह बताएगी, वो रास्ता बताएगी जिस पर चलकर आप पहले दिन से रिजल्ट आपको मिलेगा। तो चलिए, उसके पहले अगर चैनल पर नए हैं, पहली बार इस चैनल पर आए हैं, पहली बार इस क्लास को देख रहे हैं, इस वीडियो को देख रहे हैं, तो आप समझ सकते हैं कितनी ज़रूरी और कितनी अहम होने वाली है ये क्लास और इसके बाद आने वाली हर एक क्लास। कैसे इसके आप बाद आने वाली क्लास भी ज़रूरी होगी मैं बताऊंगी, तो बने रहिए। तो उसके लिए करना क्या होगा आपको, कर लीजिए चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब। सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकॉन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि जब भी कोई ऐसी ही नई और इंफॉर्मेशन वाली क्लासेस आए सबसे पहले आपको पता लग जाए। आप सीधे सीधे हमसे जुड़ सकते हैं इस व्हाट्सएप नंबर के जरिए हमारी बुक्स, हमारी ई बुक्स, हमारी पेड कोर्सेज के बारे में जानने के लिए, और ये वाली क्लास और इसके जैसी ढेरों क्लास, रोज जो क्लासेस आती हैं वो सीधे सीधे अपने फोन पर पाने के लिए आप कर सकते हैं हमें किसी भी सोशल मीडिया साइट्स पर फॉलो। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि मैं आपको ऐसे पांच तरीके बताऊंगी, पांच Tips कह लीजिए बताऊंगी, जिनको इस्तेमाल करके आप पहले दिन से अंग्रेजी बोलेंगे। आई रिपीट, पहले दिन से अंग्रेजी बोलेंगे। जी हाँ, पांच Tips अंग्रेजी बोलने के लिए। तो क्या क्या है वो, चलिए।
How can we speak English? सबसे पहला सवाल कि हम अंग्रेजी कैसे बोल सकते हैं, how can we speak English? तो जवाब इसका है, अंग्रेजी बोलने के लिए आप खुद सोच के देखिए सबसे ज्यादा क्या जरूरी होता है। वाक्य रचना, यानी कि सेंटेंस फॉर्मेशन, है ना। वाक्यों की रचना करना अगर आपको आ गया तो आप अंग्रेजी बोल सकते हैं। हिंदी कैसे बोल पाते हैं या जो भी भाषा आप बोलते हैं, कोई भी भाषा कैसे बोल पाते हैं, आपको उस भाषा में वाक्य बनाना आता है। तो अगर आपको अंग्रेजी में वाक्य बनाना आ जाए, मैं आपको वाक्य बनाना अगर सिखा दूं तो हमारी पहल, हमारा जो पहला स्टेप है वो कंप्लीट हो गया, यानी कि हमें वाक्य बनाना आ गया। तो क्या समझ आया कि वाक्य बनाना सीखना होगा, है ना। नोट करते चलिए, बिल्कुल बिल्कुल नोट करते चलिए और घबराइए मत। मैं जो भी आपको स्टेप्स बताऊंगी, जो भी आपको चरण बताऊंगी या जो भी आपको स्टेप्स बताऊंगी, उन सारों का जवाब और उनका सोल्यूशन भी मैं ही दूंगी आपको, है ना। वाक्य कैसे बनाना है, कब बनाना है, क्या रूल है, ये सारी चीजें बताऊंगी, कैसे होने वाली हैं ये चीजें, ये सब कुछ बताऊंगी, है ना। तो बस आपको बने रहना है वीडियो के एंड तक। पहली चीज, वापस आते हैं पहली चीज पर, जो कि है सेंटेंस फॉर्मेशन, यानी कि वाक्य रचना। कि वाक्य का जो, वाक्य की जो रचना है वो मुझे आ गई तो फिर मेरा काम जो है वो बन गया, मुझे वाक्य बनाना आ गया। क्लियर हो गया यहां तक? नोट करते चलिएगा। अच्छा, दूसरी बात, दो वाक्यों को, अच्छा सिर्फ वाक्यों के माध्यम से तो बात नहीं, वाक्यों के माध्यम से बात करते हैं, लेकिन छोटे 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 वाक्यों को जोड़ करके एक पूरी तरीके से फ्लो में बात करते हैं ना, पूरी एक कॉन्वर्सेशन होती है, वार्तालाप होता है। कैसे होता है? छोटे छोटे वाक्यों को जोड़ करके पूरा एक जो है कॉन्वर्सेशन तैयार होता है, पूरा वार्तालाप तैयार होता है, पूरे बातचीत की प्रक्रिया तैयार होती है। अगर वाक्यों को अधूरा अधूरा छोड़ दें, यानी कि उनको जोड़े नहीं, तो वो वाक्य जो है वो वाक्य, वो फिर बात नहीं, वाक्य बातों में तब्दील नहीं हो पाएंगे। समझ आ रही है बात? छोटे छोटे वाक्यों को अगर हमने नहीं जोड़ा तो वाक्य सिर्फ वाक्य रह जाएंगे, बातचीत में यानी कि कॉन्वर्सेशन में तब्दील बदल, बदल नहीं पाएंगे, तब्दील नहीं हो पाएंगे। यहां तक क्लियर हो गया? तो दूसरी और सबसे अहम चीज, वाक्य संयोजक यानी कि सेंटेंस कनेक्टर्स, वाक्यों को जोड़ना। वाक्य बनाना सीख लिया पहले चरण में। दूसरा, वाक्यों को जोड़ना सीखेंगे सेंटेंस कनेक्टर्स की मदद से। जी हाँ, इसके लिए भी आपको कोई बहुत बड़ा कुछ सीखने की जरूरत नहीं है। बिल्कुल आसान भाषा में सेंटेंस कनेक्टर्स अगर आपको आ गए तो आप दो वाक्यों को, तीन वाक्यों को जोड़ करके कॉन्वर्सेशन कर पाएंगे, समझ रहे हैं, वार्तालाप कर पाएंगे। वाक्यों को जोड़ना भी हमने सीख लिया, दूसरा चरण हमारा कंप्लीट। बढ़ते हैं आगे। अब ये चरण जो है ये बहुत जरूरी है और इसकी लर्निंग जो है आपको करनी पड़ेगी। देखिए, हमेशा हर चीज की आपको ट्रिक नहीं मिल सकती है ना। ट्रिक के लिए भी आपके पास थोड़ी बहुत नॉलेज होनी चाहिए, तभी ट्रिक काम आएगा, नहीं तो ट्रिक नहीं काम आएगा, है ना। सच है ना, सच लग रहा है कि ट्रिक जो है समझने के लिए और ट्रिक का काम करने के लिए आपको आपके पास पहले से नॉलेज होनी चाहिए। तो उसके लिए आपके पास भाई हम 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 किस नॉलेज की बात कर रहे हैं, हम लोग बात कर रहे हैं वर्ड मीनिंग की, यानी कि शब्दार्थ की, शब्दों की बात कर रहे हैं। शब्दों के बारे में जितनी तारीफ की जाए, जितने सीखे जाएं, उतने कम हैं। तो भाई मैम क्या करें, ऐसे तो फिर जिंदगी भर शब्द सीखते रह जाएंगे, अंग्रेजी कब बोल पाएंगे? बिल्कुल, इसका जवाब भी मैं ही दूंगी। जब आपको वाक्य बनाने हैं तो सबसे ज्यादा जरूरी आपके लिए जो है वो है शब्द, क्योंकि वाक्य जो है वो शब्दों से जुड़ करके ही बनते हैं। अग्री करते हैं, वाक्य शब्दों से जुड़ करके ही बनते हैं, तो शब्द तो बहुत जरूरी हैं, पर क्या दुनिया का हर शब्द जरूरी है आपके लिए? दुनिया का हर शब्द पढ़ना है क्या आपको? नहीं पढ़ना ना, हर शब्द नहीं पढ़ना है हमें दुनिया का। जितना एक आम व्यक्ति अपने जीवन भर में इस्तेमाल करता है जितने शब्दों का, उतने शब्द अगर हमने सीख लिए, सीख लिए मतलब रट लिए नहीं, शुरुआत में थोड़ी बहुत लर्निंग करनी पड़ेगी, शायद थोड़ा रटना भी पड़े, लेकिन जब आप अंग्रेजी बोलने की शुरुआत कर देंगे आपको लत लग जाएगी, आपको आदत लग जाएगी शब्दों की, तो आप आराम से, आपको फिर महसूस ही नहीं होगा कि आप श-, अरे आपको शब्द याद हो गए, और आपको महसूस नहीं होगा कि आपने कभी याद किए थे, आपको याद ही नहीं रहेगा कि अरे कभी बैठ के रटा था इनको। ऐसा नहीं होता। शब्द जो है वो आपके इंग्लिश स्पोकन सीखने के हिस-, जो सफर है उसका बहुत अहम पड़ाव है, और शब्दों की लर्निंग करना बहुत ज़रूरी है। तो ये थोड़ी बहुत लर्निंग तो आपको करनी पड़ेगी, इनिशियली करनी पड़ेगी। जब आपको एक बारी आदत पड़ जाएगी तो आपको शब्द याद होते रहेंगे, पर आपको ऐसा महसूस नहीं होगा कि आपको अलग से मेहनत करनी पड़ रही है। आपको ऑटोमेटिकली शब्द दिमाग में आते रहेंगे जब आप बात करते हैं। हिंदी में अगर कभी बात करते हैं या किसी भी भाषा में, जो आपकी भाषा हो, जिस, जिसमें आप कंफर्टेबल हो, उस भाषा में जब आप बात करते हैं तो कभी ये सोचना पड़ता है क्या कि अच्छा इसके बाद कौन सा शब्द बोलूं? या कभी याद है क्या उन बैठ, उन शब्दों को बैठ करके रटा था? नहीं रटा था ना कभी। अंग्रेजी भी एक भाषा ही तो है, बस, तो आपको ये याद रखना है कि इनिशियली आपको थोड़ी लर्निंग करनी पड़ेगी। बिल्कुल, जो सीरियस हैं, जो लर्निंग करने को तैयार हैं, है ना, जो थोड़ी बहुत जो थोड़ी बहुत लर्निंग मैं बोल रही हूँ, है ना, ये नहीं कह रही हूँ कि दुनिया का हर शब्द जाके याद कर लो, पूरी डिक्शनरी रट लो, नहीं, ऐसे नहीं होता। लेकिन थोड़ी बहुत लर्निंग तो करनी पड़ेगी। जो तैयार हैं वही फिर आगे बढ़ें, है ना, उन्हीं के लिए फिर काम की है। और अगर किसी आप एकदम लग रहा है कि कुछ ऐसे छड़ी घुमा दूंगी जादू हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होता, है ना। लर्निंग आपको करनी पड़ेगी, इनिशियली थोड़ी बहुत लर्निंग आपको करनी पड़ेगी। यहाँ पे कंप्लीट होता है हमारा तीसरा चरण, तीसरा स्टेप। बढ़ते हैं आगे। अब आ जाता है, हमने वाक्य बनाना सीख लिया, हमने वाक्यों को जोड़ना सीख लिया, हमने शब्दों को सीख लिया। अब क्या? अब है कुछ हमारे जीवन में ऐसे वाक्य होते हैं जिनको डेली लाइफ सेंटेंसेस कह लीजिए, फिक्स सेंटेंसेस कह लीजिए, जो जैसे हैं वैसे ही हैं, जो आपको एज इट इज सीखना होगा, जो आपको इसके लिए आपको कोई स्ट्रक्चर, कोई लॉजिक दे करके भी फायदा नहीं है, है ना, क्योंकि कितना कितना सीखेंगे, हर वाक्य का अलग स्ट्रक्चर हो जाएगा, हर वाक्य का अलग लॉजिक हो जाएगा, तो फिर कितना सीखेंगे, है ना, फिर तो सीखते ही रहेंगे, कभी बोल नहीं पाएंगे। हमारा मोटिव क्या है? अंग्रेजी बोलना। हमेशा याद रखिए, जब भी आप स्पोकेन इंग्लिश की बात करें, हमेशा ध्यान दें कि आप बोल पा रहे हैं या नहीं। इंपॉर्टेंट यही है, बोल पा रहे हैं या नहीं। तो चलिए, डेली लाइफ सेंटेंसेस और फिक्स सेंटेंसेस कैसे होते हैं ये? जैसे पंखा चला दो, झाड़ू लगा दो, पर्दे हटा दो, नहाने जाओ, इस तरीके के जो वाक्य होते हैं जो हम लोग रोज आम घर में इस्तेमाल करते हैं। छिटकनी लगा दो, है ना, खिड़की खोल दो, अलमीरा बंद कर दो, फ्रिज खोलो, जूस निकालो, इस तरीके की जो चीजें होती हैं जो हम लोग आम लाइफ में यूज करते हैं, आम जिंदगी में यूज करते हैं, रोजमर्रा की जिंदगी में यूज करते हैं, उनकी practice करनी जरूरी है। यानी कि उनसे रिलेटेड शब्द जानने जरूरी हैं, उनसे रिलेटेड वाक्यों को जानना जरूरी है, जिसको कहते हैं डेली लाइफ सेंटेंसेस और फिक्स सेंटेंसेस। फिक्स सेंटेंसेस जो फिक्स हैं, जो आपको एज इट इज वैसे ही आपको इनिशियली थोड़े पढ़ने पड़ेंगे, लेटर ऑन यानी कि बाद में आपको आदत हो जाएगी, आप खुद ब खुद वाक्यों को बना पाएंगे और खुद ब खुद आप इस्तेमाल कर लेंगे, है ना। यहां पे खत्म होता है हमारा चौथा चरण यानी कि फोर्थ स्टेप। और आगे और फाइनल कॉन्वर्सेशन सैंपल, यानी कि बातचीत, जो बातचीत करते हैं, है ना। अब आपको सारा हथियार दे दिया, चलाने चलाना ही नहीं सिखाया, है ना, बता दिया कि ऐसे लगाते हैं, यहाँ पे स्क्रू टाइट करते हैं या ऐसे इसको पकड़ते हैं, लेकिन अगर चलाना नहीं सिखाया तो फिर कैसे चलाएंगे हथियार को, राइट, है ना। ये चारों जो आपके स्टेप्स थे, ये चारों जो चरण थे, ये वही वाले चरण थे, ये असेंबलिंग थी।
अब एक्चुअल में आता है कॉन्वर्सेशन स्लैब, जब आप एक्चुअल मैदान में उतरेंगे, बातचीत करेंगे, बातचीत करेंगे, तो कॉन्वर्सेशन स्लैब या कॉन्वर्सेशन सैंपल बहुत बहुत जरूरी है। तो आपको कॉन्वर्सेशन सैंपल या कॉन्वर्सेशन स्लैब जो है वो सिखाऊंगी कि कैसे किसी से बात करें, क्या बात करें, कैसे बात करें। इससे दो चीजें होंगी। एक, आप स्पोकेन इंग्लिश आप सीख रहे थे, भूल नहीं जाइएगा, हम लोग स्पोकेन इंग्लिश के बारे में बात कर रहे हैं। स्पोकेन इंग्लिश हम लोग सीख रहे थे, वो तो सीख लिया। किसी से बात करने में जो हिचक होती है अंग्रेजी नहीं जानने की वजह से, वो दूर हो जाएगी कॉन्वर्सेशन सैंपल्स में। क्लियर हो गई बात यहां तक? ये पांचों स्टेप्स, पांचों तरीके, पांचों जो Tips हैं वो आपको समझ में आ गए। तो अब यहां पे थोड़ा समराइज कर लेते हैं कि हमने क्या बात की। तो how can we speak English, हम लोग अंग्रेजी कैसे बोल सकते हैं? सबसे पहले वाक्य बनाना आना चाहिए, सेंटेंस कनेक्टर्स यानी कि वाक्यों को जोड़ना आना चाहिए, वर्ड मीनिंग आना चाहिए, डेली लाइफ सेंटेंसेस और फिक्स सेंटेंसेस आना चाहिए, है ना, ये पढ़ेंगे हम लोग। और बातचीत का जो सैंपल है वो, ये भी आपको आना चाहिए। तो भाई ये मिलेगा कहाँ? यहाँ आप बिल्कुल सही जगह पे हैं। बेसिक प्लस कोर्स है ये, बेसिक प्लस कोर्स में आपको ये मिल जाता है। लेकिन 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 इंतजार करिए, क्योंकि आप सबके लिए है ऑफर ही ऑफर। जी हाँ, बेसिक कोर्स का जो फी है वो है 1499, जो कि आपने देखा 1499। लेकिन आप सबके लिए बिल्कुल BE BANKER ने हमेशा से बहुत सारे फ्री कोर्सेज ऑलरेडी करा रखे हैं। ये भी है, एक नया कोर्स शुरू करने वाली हूँ, एक नया कोर्स शुरू करने जा रही हूँ, बिल्कुल आपके लिए बिल्कुल फ्री। कोर्स की फीस क्या है? बिल्कुल फ्री, याद रखिएगा, मैम, मैम बोल रही है कोर्स की फीस क्या है? बिल्कुल फ्री। क्या है? बिल्कुल फ्री। जी हाँ, तो यही है अनाउंसमेंट। आपको मैं करवाने वाली हूँ free spoken English course. Date, date पूछ रहे हैं क्या? चलिए बने रहिए, आगे बता रही हूँ डेट कौन सी है। तो कौन कौन इस कोर्स को करने वाला है, कौन कौन करने वाला है इस कोर्स को, जल्दी मुझे कमेंट करके बताइए कौन कौन इस कोर्स को करने वाला है। जल्दी से अभी ही कमेंट कर दीजिए कि मुझे मैम ये कोर्स करनी है। जितने ज्यादा बच्चे ये इस कोर्स में एनरोल होंगे, और इसको ना फैला दीजिए, बिल्कुल फैला दीजिए, पूरे हर किसी तक ये मैसेज चला जाना चाहिए कि भाई फ्री स्पोकेन इंग्लिश कोर्स हो रही है, बिल्कुल फ्री। और ये इसमें मैं बता रही हूँ पहले दिन से अंग्रेजी बोलेंगे, बताया ना, पहले दिन से अंग्रेजी बोलेंगे। तो चलिए अभी कर दीजिए इसको शेयर, सबको शेयर कर दीजिए, सबको शेयर कर दीजिए। इतना मैं रोज नहीं बोलती हूँ शेयर करने, बोलती हूँ, नहीं बोलती हूँ ना इतना शेयर करने के लिए, लेकिन ये वाली तो शेयर करनी बनती है, है ना। अच्छी चीजें शेयर करनी चाहिए। तो चलिए जल्दी से इस इस क्लास, इस वीडियो का लिंक जो है आप शेयर कर दीजिए सब तक, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक ये फ्री अपॉर्चुनिटी पहुंच पाए, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग सीख पाए, ज्यादा से ज्यादा लोगों की जो वो वो डर वो डर है, वो हिचक है, वो हिचकिचाहट होती है, वो परेशानी उनको झेलनी पड़ती है कि भाई हमें अंग्रेजी नहीं आती, ये ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच पाए, ज़्यादा से ज़्यादा लोग इससे लाभान्वित हो पाए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को लाभ पहुंचे इसका। तो चलिए जल्दी से शेयर कर दीजिए। और इसके साथ ही मैं आपको बता दूं कि आखिर पहले दिन से बेसिक कोर्स है ये, बता दूं बेसिक कोर्स है ये, पहले दिन से आप अंग्रेजी बोलना शुरू कर देंगे। बिल्कुल सुनहरा मौका तो है ये, तो आप भी मानते हैं, मानते हैं ना, सुनहरा मौका है। फ्री कोर्स करा रही हूँ, फोर्टीन नाइनटी नाइन इसका प्राइस है, लेकिन आप सबके लिए, आप सभी की रिक्वेस्ट पे बहुत ज़्यादा मैं देख रही हूँ ना कमेंट सेक्शन में, व्हाट्सएप में, ऑफलाइन में बच्चों को पढ़ाती हूँ तब, फिलहाल तो व्हाट्सएप पे और कमेंट सेक्शन में कंसिस्टेंटली एक ही सवाल, मैम शुरू कैसे करें, मैम शुरू कैसे करें। भाई लीजिए, शुरू करने के लिए कोर्स आ चुकी है, जल्दी से कमेंट करिए कौन कौन करने वाला है मुझे बताइए और इसको फैलाइए। फ्री है, पंद्रह दिनों में पूरा कोर्स करा दूंगी, पंद्रह दिन, 15 days. आप अपनी व्यस्त जिंदगी से सिर्फ पंद्रह दिन निकाल करके मुझे दीजिए, सिर्फ पंद्रह दिन, और ये कोर्स हो जाएगा पूरा। आप पहले दिन से अंग्रेजी बोलेंगे। घर बैठे बोलना है तो ऐसी कोई बात तो है नहीं कि भाई बड़ा दूर जा रहा है, बड़ा दूर जाना है हमें, कितना कुछ खर्चे आएंगे, कुछ नहीं आ रहा है। घर पे बैठ के करेंगे, घर पे बैठे बैठे पढ़ेंगे, घर पे बैठे बैठे, जी हाँ, घर पर बैठे हुए अंग्रेजी बोलना सीखेंगे। लेकिन सीखेंगे ना, कमेंट करके मुझे बताइए, सीखना जरूरी है, घर बैठे बैठे सीखेंगे। और इसके साथ इस कोर्स के कंप्लीट होने पे आपको बहुत ही नॉमिनल चार्ज में एक ई बुक भी अवेलेबल हो जाएगी जो इसी कोर्स की होगी, ताकि आप इन फ्यूचर कभी भी, कभी भी जब आपको मन करे इसको दोबारा रिवाइज करने का, आप आराम से रिवाइज कर पाएं। ई बुक रहती है, बड़ी सहूलियत हो जाती है, होती है ना, फेवरेट है ना ई बुक, ई बुक रहती है, बहुत सहूलियत हो जाती है। तो बिल्कुल नॉमिनल से चार्ज पे आपको इस कोर्स के फिनिश होने पे ई बुक भी अवेलेबल करा दी जाएगी, कोर्स के फिनिश होने पे ई बुक मिलेगी, ठीक है। जो जो बना रहेगा क्लास के अंत तक, यानी कि पंद्रह दिनों तक, जो जो कंसिस्टेंटली यानी कि बिल्कुल जुनून के साथ जुड़ा रहेगा, बिल्कुल ई बुक अवेलेबल हो जाएगी, उसको मिल जाएगी ई बुक। तो चलिए, कब से शुरू हो रही है भाई? नौ नवंबर, नौ तारीख, दिन कैलेंडर पे नोट कर लीजिए, मोबाइल पे अलार्म लगा लीजिए, रिमाइंडर लगा लीजिए, नौ तारीख से चालू हो रही है कोर्स, नौ तारीख से नौ नवंबर से चालू हो रही है ये कोर्स, है ना। ये आपको फ्री में कराया जा रहा है क्योंकि फेस्टिवल ऑफर है। बिल्कुल चौदह सौ निन्यानवे का कोर्स आपको कराया जा रहा है फ्री में, फेस्टिव ऑफर है तो आप सबके लिए है भाई। इतने सारे कोर्सेज करा रखे हैं ऑलरेडी, ये भी एक नया कोर्स है, तो चलिए जल्दी से इसको शेयर कर दीजिए। फ्री कोर्स है, घर पे बैठ के सीखना है, कोई मुसीबत नहीं है। पंद्रह दिन का वक्त ले रही हूँ, इससे कम में क्या होगा। पंद्रह दिन का वक्त, इसमें आपकी जो बेसिक लर्निंग है स्पोकेन इंग्लिश की बहुत अच्छी हो जाएगी। आप पहले दिन से अंग्रेजी बोलना शुरू करेंगे। Clear? So yes guys, that's it for today. ये आज की क्लास कह लीजिए, आज की वीडियो कह लीजिए, आज की मोटिवेशनल वीडियो कह लीजिए स्पोकेन इंग्लिश के लिए, या कह लीजिए कोर्स की अनाउंसमेंट, आपकी इच्छा है। तो अगर पसंद आई है तो लाइक और शेयर तो बनता है, शेयर तो ज़रूर से कर दें, क्योंकि जैसा कि मैंने बताया फेस्टिव ऑफर चल रहा है। कोर्स फोर्टीन नाइन्टी नाइन का कोर्स आपको बिल्कुल फ्री करा रही हूँ, पंद्रह दिनों का वक्त ले रही हूँ। पंद्रह दिनों के अंदर आपकी अंग्रेजी में आप अंग्रेजी बोलने लगेंगे, है ना। सुधार की तो बात रहने दीजिए, आप अंग्रेजी बोलने लगेंगे, बहुत बड़ी बात होती है, है ना। तो फैला दीजिए इस कोर्स को, पूरे भारत में फैल जाना चाहिए, है ना। पूरे सबको फैला दीजिए कि घर बैठे भैया कोर्स हो रहा है, ज्वाइन कर लो, है ना। चलिए इसके साथ ही आप सबके सामने है भारत का इकलौता मिनी स्पोकेन इंग्लिश कोर्स, जिसको आप प्यार से छोटू स्पोकेन इंग्लिश कोर्स भी बुला सकते हैं। यानी कि नाम इसका छोटू है लेकिन काम बहुत बड़े बड़े हैं, क्योंकि इसमें आपको मिल जाता है दुनिया का हर वो वाक्य जिसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं अंग्रेजी बोलने के लिए। इसका स्ट्रक्चर कैसे इस्तेमाल करें, कब कहाँ कैसे इस्तेमाल करें, रूल्स क्या होते हैं इस वाक्य को बनाने के, ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं। तो कैसे मिल सकती हैं आपको, ये कोर्स आ चुकी है, इसकी ई बुक भी आ चुकी है, तो ये कोर्स आपको मिल सकती है। इस नंबर पर आपको करना है व्हाट्सएप लिख करके, मुझे मिनी स्पोकेन इंग्लिश कोर्स और उसकी ई बुक चाहिए, आपको ये दोनों चीज़ें हमारी टीम द्वारा भेज दी जाएंगी। इसके साथ ही बहुत जल्द लॉन्च करने जा रही हूँ तीन किताबें, एक होने वाली है हेल्पिंग वर्ब के ऊपर, एक होने वाली है डेली लाइफ सेंटेंसेस के ऊपर, एक होने वाली है डेली लाइफ वर्ड्स के ऊपर। तो भाई आपकी फेवरेट कौन सी होने वाली है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। इसके साथ ही अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं हमारे premium WhatsApp spoken English course में, तो इसकी इंक्वायरी आप इस नंबर पर कर सकते हैं। इंक्वायरी करते वक्त ध्यान रखेंगे कि अगली बैच इसकी कब शुरू हो रही है, ये ज़रूर पता कर लीजिएगा। और यह है basic English grammar course, grammar की बेसिक वाली कोर्स है, जीरो से शुरू हो रही है ये कोर्स, करवाई जाती है जीरो से, तो इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पर कर सकते हैं। और बच्चों को ग्रामर सिखाना बच्चों का खेल कौन सा है, है ना, लेकिन ये कोर्स बहुत ही इंटरैक्टिव है, बच्चों को खेल खेल में सिखाया जाता है, बच्चे बड़े आसानी से सीख ला-, सीख लेते हैं इसमें, तो इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पर कर सकते हैं। और अगर आप स्कूल जाने वाले बच्चे हैं या आपके बच्चे स्कूल जाते हैं तो ये कोर्स फिर बिल्कुल आपके लिए है, चाहे हो आपकी आरसी यानी कि आपका रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन वाला जो सेक्शन आता है उसमें मदद करता है ग्रामर, राइटिंग सेक्शन में मदद करता है ग्रामर, साथ ही मदद करता है आंसर राइटिंग में, जो आप टेक्स्ट बुक के आंसर लिखते हैं वो, तो राइट, राइटिंग भी कराया जाता है, यानी कि ऐसे writing, debate writing, letter writing, notice writing और साथ में ग्रामर भी। तो इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पर कर सकते हैं।
और अगर आप वाकई एक सीरियस एस्पिरेंट हैं जो ऐसे किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो जिसमें अंग्रेजी पूछी जाती है, तो ये कोर्स फिर बिल्कुल आपके लिए है। चाहे आपकी आरसी हो, वोकैबुलरी हो, ग्रामर हो, क्वेश्चंस हो, ये सारी चीज़ें कराई जाती हैं। इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पर कर सकते हैं। इंक्वायरी करते वक्त ध्यान रखेंगे, कोर्स का नाम लिख करके इंक्वायरी भेजें ताकि हमारे प्रतिनिधि आप तक सही समय पर सही जानकारी पहुंचा पाएं। जानकारी मिलने में फिर भी बारह से अड़तालीस घंटों का वक्त लग जाता है, तो कृपया प्रतीक्षा करें। और अगर मैसेज कर दिया है तो बिल्कुल निश्चिंत हो जाएं, आपको रिप्लाई जरूर मिलेगा। So yes guys, that's it for today. Thank you so much for watching. Be with BE BANKER, empowering lives through knowledge. Thank you so much for watching. Stay tuned to BE BANKER.